फ्रेंड्स, आज मैं एकदम नए स्टाइल में बनाने वाली हूँ करेले की रेसिपी। ऐसे बनाने से आपको करेले कभी कड़वे नहीं लगेंगे और इतने स्वादिष्ट बन के आएंगे। मैंने इसमें डाला है प्याज का तड़का, इससे तो और ज़्यादा बढ़िया स्वाद आने वाला है। तो सबसे पहले यहाँ पे हमने ये चार करेले लिए हैं। अब हम क्या करते हैं, इसको हल्का हल्का पहले ऊपर से और नीचे से इसका पार्ट जो है कट कर देते हैं और फिर इसके गोल गोल पीसेस काटते हैं। अभी हमने बस करेले को अच्छे से धोकर लिया है, अभी हमने ना इसका छिलका छिलका कुछ किया, बस सिर्फ धोकर अच्छी तरीके से इसको ले लिया है। और अब हम इसके गोल गोल पीसेस कट कर रहे हैं। ना आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत, बहुत सिंपल तरीके से बिना कड़वे केले करेले की सब्जी बनकर तैयार होगी। यहाँ पे एक बाउल में हमने पानी लिया है, इसमें मैं डाल देती हूँ नमक और मिक्स कर देती हूँ पानी में और ये करेले के पीसेस में डाल देती हूँ। तो ये है हमारी सबसे पहली ट्रिक जिससे हमारा आधा कड़वापन करेले का निकल जाता है नमक के पानी में डालने से। अभी हम और ट्रिक्स बताएंगे जिससे पूरा कड़वाहट निकल जाएगी करेले की। तो इसी तरीके से हम सारे करेले के गोल गोल पीसेस कट करके नमक के पानी में डाल देते हैं और पाँच मिनट के लिए छोड़ देते हैं ताकि सारी कड़वाहट इसकी निकल जाए। पाँच मिनट बाद देखेंगे, ये देखिए हमारे करेले जो है पानी में बिल्कुल अच्छी तरीके से डिप्ट होके तैयार हो चुके हैं। तो इसकी कड़वाहट काफ़ी निकल गई है। अब इसको हम एक छलनी में छानते हुए इसका सारा पानी निकाल लेते हैं और इस छलनी में एक एक करके करेले को सेट कर लेते हैं, क्योंकि हमें इन्हें करेले को पकाना होता है भाप में। तो हम भाप में इन करेले को पकाएंगे, तो उसके लिए हमने यहाँ छलनी में एक सेट कर लिया जो जाली वाली आती है। कढ़ाई में हमने पानी को गर्म करने पहले ही रख दिया था। जो छलनी सेट हो जाए वैसे ही छलनी हमने ली है और इसको अब हम ढक देते हैं कढ़ाई के ऊपर रखने के बाद और पाँच दस मिनट के लिए इसे मीडियम सिम गैस पे इसे भाप में पकने देते हैं पाँच से दस मिनट के लिए। और जब ये आपको लगे अधकच्चे हो गए हैं, लगभग पचास प्रतिशत हमारे करेले जो है पक चुके हैं, गैस को बंद कर देंगे। ये हमारी सेकंड ट्रिक है। इसे भाप में पकाने से क्या है, करेले का कड़वापन सारा उड़ जाता है, तो ये बहुत टेस्टी बनते हैं। अब इस छलनी में से निकाल के हमने प्लेट में निकाल लिए हैं। अब इसको बहुत अच्छा तड़का देने के लिए सरसों का तेल का हम यूज़ कर रहे हैं। कढ़ाई में सरसों का तेल डालते हैं और इन करेले को हल्का डीप फ्राई कर लेते हैं। ये हमारी एक और मस्त ट्रिक है। ऐसा करने से इसे हमने भाप में पकाए, फिर हम इन्हें डीप फ्राई करते हैं तो इसका फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट आता है। अगर बच्चे जैसे करेले कड़वे की वजह से नहीं खाते हैं, तो अगर आप इस ट्रिक के साथ करेले बना के उन्हें खिलाएंगे तो वो उंगलियां चाटते रह जाएंगे और आपसे हर दूसरे दिन इस सब्जी को बनाने को कहेंगे। तो फ्रेंड्स, करेला है तो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद, तो अब फ़ायदा अपने घर में ज़रूर अपना अपनाएं और ये करेले की सब्ज़ी अपने घर पे ज़रूर बनाएं। जब ये करेले हल्के थोड़े से फ्राई हो जाएं तो इन्हें बाउल में निकाल लेती हूँ। ये सारे करेले हमने बाउल में निकाल लिए हैं। अब हम क्या करते हैं, सेम कढ़ाई हमने गैस पे रहने दी, ऑयल भी उतना ही रहने दिया और इसमें डाल दिया जीरा। जीरा चटकने के बाद इसमें डाल दी एक पिंच हींग। इसके साथ साथ हमने ये कट की हुई प्याज इसमें डाल दी है।
उसके बाद प्याज डालने के बाद इनको अच्छे तरीके से भून लेती हूँ। फ्रेंड्स, प्याज के करेले आपने खाए होंगे, अगर आप प्याज नहीं खाते स्किप कर सकते हैं, डायरेक्ट करेले भी बना सकते हैं, लेकिन एक बार इसे बनाइए, बहुत टेस्टी लगेंगे। यहाँ हमने हरी मिर्च की है, कट की है, हमने थोड़ी मोटी मोटी गोल गोल कट की है, वो भी मैं इसमें डाल देती हूँ और इसको भी खूब अच्छे से मुझे इसमें भूनना होता है। फ्रेंड्स, रेसिपी को अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और फेसबुक पेज को फॉलो करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसी ही मैं नई नई रेसिपीज़ आप सभी के लिए लेकर आती रहती हूँ जो आप लोगों को बहुत ही अच्छी लगेंगी। तो फ्रेंड्स देखिए, ये सब चीज़ें हमने अच्छी तरीके से भून ली हैं, अच्छे से हमने इसको बना लिया है। अब इसमें हम डालते हैं कद्दूकस किए हुए टमाटर, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, खाने में बहुत ही ज़्यादा लाजवाब लगेंगे। और इनको अच्छी तरीके से मैं इसमें भून लेती हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे हमने ये कद्दूकस किए हुए टमाटर इसको भून लिए हैं इसमें। अब गैस को इस टाइम पे हमें मीडियम रखना होता है, जब मसाले डालने तो सिम कर दीजिए। इसमें अब मैंने डाल दिया हल्दी पाउडर, फिर इसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर, साथ ही साथ मैं इसमें डाल देती हूँ धनिया पाउडर और इसमें अब मैं डाल देती हूँ सौंफ पाउडर। तो ये सारे मसाले हमारे इसमें डाल दिए, इन सबको खूब अच्छी तरीके से यहाँ मैं भून लेती हूँ, अच्छी तरीके से सारे मसालों को भून लेती हूँ। इसके बाद इसमें अब मैं डाल देती हूँ स्वाद के अनुसार नमक। ये सारे मसाले, नमक वगैरह, टमाटर, प्याज सब अच्छी तरीके से हमारे इस तरीके से भुन जाते हैं। तो देखिए सारी चीज़ें हमने अच्छी तरीके से भून कर तैयार कर ली हैं, जैसे कि आप वीडियो में देख ही सकते हैं। सारे मसाले वगैरह बिल्कुल हल्का हल्का ऑयल भी देखेंगे आप अलग दिखाई देने लगा है, हमारे बिल्कुल सब कुछ अच्छे से मिक्सअप हो चुका है। इस स्टेज पे अब हम डाल देते हैं अपने करेले जो हमने थोड़ा फ्राई करके रखे हैं। तो करेले डाल के इन्हें खूब अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं, अच्छे से चलाते हुए इनको मिक्स कर लेते हैं। ये करेले इसमें मिक्स हो जाए। इसके बाद इसमें अब हम क्या करते हैं, डालते हैं ड्राई अमचूर पाउडर, यानी कि अमचूर पाउडर। और इससे क्या होता है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, हल्की खटास आती है। हमने ऐसे टमाटर इसमें डाले हैं तो अमचूर पाउडर हम बहुत कम क्वांटिटी में डालते हैं, बहुत ही लो क्वांटिटी में हम इसमें अमचूर पाउडर डालते हैं। गैस को सिम करते हुए थोड़ा सा इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। हमें इसमें और कुछ डालने की अब ज़रूरत नहीं है, हमारे ये परफेक्ट करेले बिल्कुल बनकर तैयार हो चुके हैं, जैसे कि आप वीडियो में देख ही सकते हैं। तो इस रेसिपी को आप अपने घर पे ज़रूर बनाइए और सबके साथ शेयर कीजिए। गैस को मैंने बंद कर दिया, इसको मैं रोटी पराठे के साथ सर्व करती हूँ। तो फ्रेंड्स, कैसी थी मेरी ये रेसिपी? अपने घर पे आप इसको बनाएं और इन्जॉय करें। मैं आपके साथ मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.